What's up guys, I hope you are doing well, I am Veer, Welcome to Study Lover ये देखे किदनी शांदार बात बोली गए हैं आपर मुझे नहीं पता मेरी लाइफ की स्टोरी क्या होगी लेकिन उसमें ये कभी नहीं लिखा होगा कि मैंने हार मान ली देखे ये आप लोग को हर कभी नहीं माननी है चाहे वो किसी भी एरिया में क्यों नहीं हो बहुत सारे स्टुडेंट्स मुझे कमेंट कर रहे है सर S.S.C. के जो प्रोटेस्ट हो रहा है उसके बारे में क्या किया जाए देखे कहीं पर भी S.S.C. की बात निकर रहा हूँ कहीं पर भी अगर आपके राइट का हनन होता है तो आप लोग को उस हनन को रोकना चाहिए हमेशा अगर कहीं पर भी आप लोग को लगता है किसी भी एरिया में only S.S.C. की बात निकर रहा हूँ लाइफ में किसी भी एरे की बात कर रहा हूँ, चाहे वो लड़का हो, चाहे वो लड़की है, अगर उसके राइट का हनन हो रहा है, तो आप लोग को उसके खिलाब आवाज हमेशा उठानी ही उठानी चाहिए, देखिए एक तरफ तो इंसान रहता है, अपना टाइम निकाल क तन, मन, धन से हर तरीके से अपने एक्जाम की तहरी कर रहा है, और एक इंसान पैसे के बलबूते पर एक सीट लेकर चला जा रहा है, तो देखिए ये बिल्कुर सरासर अन्याय है, और अगर आप लोग को लगता है, तो अपने लेवल पर आप लोग को हमेशा इन सब चीज जोगो सेर कर जिए, जिसे जादे से जादे चीजे सेर हो, इसी तरीक से आप अगर किसी डिस्टिक में है तो आप लोग डिस्टिक कलेक्टर के पास में जाकर अपनी अप्लिकेशन समिट कर सकते हैं, जादे से जादा बच्चों के साइन करवा कर, तो गवर्मेंट तक इन तरीके अगर चीज़े होती हैं, उनको अपने लेवल पर सपोर्ट कीजे, ओके, आज फिफ्ट मार्च है देख लेते हैं, नैनो मेकजिन के तैत हम लोग पहले आपर P.I.B देखेंगे, फिर योजना देखेंगे, ओल इंडिया रेडियो की न्यूज देखेंगे, पिरलिन्स क सबसे बड़ा सोलर पार्क की बात की जा रही है, इनोगिरेट किया गया है, अभी रिसेंटली कहाँ पर करनाट का में, सक्तिस थला इसका नाम यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा, और आप लोग को पता है, गवर्मेंट ओफ इंडिया के द्वारा, 175 गीगावाट, रिनेवल एनरजी बनाने की बात की जा रही है, 2022 तक, इस 175 गीगावाट में आप लोग को पता है, 100 गीगावाट जो है, वो उसमें सोलर पैनल वाला सिस्टम है, कि हाँ सोलर से जो हमको एनरजी क्रियेट करनी है, उसके बारे में जिकर किया जाता है, तो कहीना कई बहुत ब गीगावाट आप लोग यहाँ पर इसी कैपिसेटी देखने को मिल रही है, और यह कैपिसेटी आप लोग को खहिने की बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी, 100 गीगावाट सोलर पावर को अचीव करने में जो की सेंटर का प्रोजेक्ट है, तो थोड़ा इसके बारे में आप देखेंगे आपर कोईला होता है, या फिर आप लोग को पैट्रोल डिजल यह सारे जो प्रोडेक्ट रहते हैं, कम से कम उनका यूज किया जाएगा, ठीक है, तो थुमकुर यह डिस्टिक है, आपर करनाट का में आप लोग को देखने को मिलेगा, बैंगलोर से 180 किलोमेटर दूर है, यहाँ पर यह पार्क इनोग्रेट किया गया है, तो अगर पूछा जाए आप लोगों से थोड़ा आप लोगों इसके बारें पता होना चाहिए, आईए अप नेस्ट आर्टिकल की तरफ को चलते हैं, नेस्ट हैं आपर यह एक रिचुल है, आप लोग को देखने देखने को मिलते हैं सोसाइटी में, बच्चों को बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर रिग्रेसिव प्रेक्टिस की जाती है, उनको सजाया जाता है, कई दिनों तक उनको खाना ना खाने के लिए कई तरी हर्कदे की जाती है, अब लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यह भी कुतियोत्यम रिचुल होती है, बच्चों के राइट्स का हनन किया जाता है, तो चाइल्ड को प्रोडेक्ट करने की हाँ पर बात की जा रही है, तो इस तरीके से अगर कोई रिचुल्स यहाँ पर आती है, तो आप लोग को थोड़स के बारें पता होना चाहिए, तो नॉर की बात की जा रही है, और एक बैलेंस बनाने की बात की जा रही है, कि जो हमारे राइट्स हैं और जो हमारे कस्टम्स है, उनमें एक बैलेंस होना चाहिए, यह निकि राइट का हनन करके आप लोग हमापर अपने कल्चर करने हैं, तो यह बात हैं आपर बोली जा रही है, य है कि हमारी जो फसले जो है अच्छी हुई है उन सब चीजों से लिड़ी जो भी चीज़े होती है उन सब इस चीज़े परफॉर्म की जाती है सेवन डे का आप लोगो देखने को मिले गए यहाँ पर मतलब बच्चों को पहले बुला लिया जाते है टेंपल में और सेवन डे तक लगबग उनको एक इस्टिक डिसिप्लिन में रखा जाता है ठीक है और उसके बाद में उनको परफॉर्म करने के लिए फिर बोला जाता है पर सोलर पावर की बात की गए और यह हो गया आपर केरला दोनों देख लिए आपर कई बार आप लोगोंसे मैप प्रेठीस कोशन अगर पूछे जाएं तो आप लोगो कम से कम बाउंडरीर पता होनी चाहिए किसकी माउंडरीर का किससे मिल रही है किरला को आप लोग गांड करते हैं तो प्र महराश्ट पर नीचे करनाठ का ऋ तो कई सारे स्टेट इस तरीकी से पूछ जाते हैं आप लोगों से ठोड़ा सा उसकी बाउंडरी जाकर मैप में एक अगर थोड़ा सा दूसरे मैप में देखे तो आप लोग समझ पाएंगे इस वाले एरिया की बात की जा रही है ठीक है तो बोम साइकलों यहां पर देखने को मिला जो की काफी लार्ज प्रेसर के डिफ्रेंस की वैसे सारी एक्टिविटी होती है जिस तरीके सा आप लोग को देखने को मिलेगा अगर प्रेसर यहां पर प्रेसर जादा है और यहां पर प्रेसर कम है ठीक है तो क्या होगा इधर से इधर की तरफ को आप लोग को देखेगा हवा यहां पर चलने ल लेकर आएंगी और पानी लेकर आएंगी तो फिर यहां पर आकर बरसात करना इस टार्ट करेंगी तो इस तरीगा आप लोग नजल आता है कुछ ऐसे फिनोमिनन आप लोग यह वाले की बात की जारी है टाइम प्रेचर और प्रेसर का जो यहां पर एक लिए के लिए वाले के आप लोग पर नीकल किया पानी के अंधर में तो यहां पर पानी का रोटेशन होने लगता है तो फिर आप लोग पता है साइकलोन जैसी चीजे और कई बार ये एक्टिविटी आप लोग का अपने रिजने भी होती दिखती है हमाने आप लोगोंने कई बार डिसकस कर चुके हैं पास्ट में कई सारे साइकलोन आप लोग को आते हुए नजराते हैं नुकलर पावर प्लांट बनाने की बात की जारी है कहाँ पर बंगलादेश में बंगलादेश में बात की जारी है पर मिलकर कोन बना रहे हैं पर आप लोगों को देखने को मिले का इंडिया हो गया बंगलादेश हो गया रसिया तो यह एक ट्राइप पाट आई मतलब तीन में हम एनर्जी में एक दूसरी की help करें और आने वाले टाइम में एनर्जी से लिटर प्रोडम को दूर किया सके रसिया नुकलार प्लाइट बंगलादेश में बना रहा है आप लोग को नोर्मली देखने को वो कहीने कहीं अंडर पोसेजिंग है या कुछ कंप्लीट हो चुके हैं तो इसी तरीक से यहाँ पर भी यह रोल प्ले कर रहे हैं और इंडिया भी यहाँ पर एज़े पार्ट यहाँ पर इंडिया भी इन्वोल है कि कई सारे एक्क्यूपमेंट वगरा सप्लाई किया तो कहीने कहीं बंगला भी बंगला देश भी दूसरी कंट्री को वगर डिपेंड निकरेगा और खुद की एनर्जी सिक्योर्टी कर पाएगा तो इसलिए बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा यह नुकलर पार्वलांट बंगला देश में आईए एक map practice question देखते हैं कई बार इस तरही कोशन आप लोगों से पूछ ले जाते हैं और कई बार इस तरही के important information आप लोगों पता होने चाहिए बात की जारी है चेक Republic के बारे में और यहाँ पर देख सकते हैं प्राग क्या हो गया इसके आपर प्रगे या प्राग बोले आप इसको यह हो गई है आप इसकी capital तो इसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए यह question कई बार पूछ लिया गया है अब तक तो इसको याद रखेगा थोड़ा interesting fact क्या है इस country के बारे में यहाँ पर maximum आप लोग को देखने को मिलेगा यह country कई एरिया में बहुँ ज़्यादे आगे है मतलब जो आप लोग को देखने को मिलेगा human development index हो गए यह फिर जब बात आती हैं आपर religion की तो यहाँ पर लोग यह बोलते हैं कि हमको religion declare करना ही नहीं है मतलब 40 आप लोग को देखने को मिलेगा 44% लोग ऐसे हैं यहाँ पर जिन्होंने अपना religion declare करी नहीं रखा है मतलब एक secular country के रूप में हाँ पर इसको देखते हैं यह बोलते हैं कि हम सब मिलजूल कर रहेंगे यह इस religion के सब यहाँ पर मिलजूल कर रहेंगे और enjoy करेंगे ठीक है तो इस तरीके से देख कितना interesting fact है अगर हमारी country में भी कुछ ऐसा हो जाए तो कितनी शांदार चीज़े हो जाए आधी लड़ाई तो वैसे ही खतम हो जाए लोगों की अगर हम लोग भी यह सोचने लगें कि कोई religion नहीं है हमारा बस हम इंसान है और मिलजूल कर रह अपनी life को enjoy करना है आधी से जाद है 50% problem आज की आज ही solo हो जाएंगी अगर यह implement हम लोग कर पा रहे है पर लेकिन देखिए यह चीज़े मतला जहां country में जिसमें हैं वहाँ पर इतने अच्छा development होता हुआ दिकाता है और हम लोग इनी के चकर में रहते हैं लड़ते हम देखने को मिलती है तो European Union की country है आप लोग को normally देखने को मिलेगा और काफी अच्छी एकनोमी भी हापर आप लोग इसकी नजर आएगी ठीक है तो थोड़ा से इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं और कई बार आप लोग से इस तरह कोशन पूछ ले आते हैं कि कंट्री देदेंगे आप लोग को मैप में बोलेंगे क्या कंट्री है यह ठीक है लैंड लोग कंट्री नजर आएगी हाँ पर तो थोड़ा वो भी आप लोग बात याद रख सकते हैं ठीक है करेंसी भी इसकी याद रख सकते हैं यह है तो करेंसी भी इसकी याद रख सकते ह है OSCE का मेंबर है तो और Council of Europe का भी तो इस तरीके से काफी शांदार कंट्री है थोड़ा याद रखेगा आईए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल है आपर गजनेर wildlife century के बारे में देखे सबसे पहले तो आप लोग को location का पता होना चाहिए तो फटो आप लोग मैंच कर सकते बीका नेर घजनेर तो कई बार आप लोग को यह बात भी देखने को मिलती है अगर आस-पास की जगह आप लोग देखेंगे तो कहीने-कही थोड़ा सा को दिखेंगे हिंदु के अलग नाम दिखेंगे क्रिस्चन के अलग नाम दिखेंगे तो कहीं न कहीं आप लोग अगर किसी एरिया से थोड़ा आप लोग तो बस्टर देखिए एक बहुती critically Danger यह पक्सी पाया जाता है normally आप लोग देखने को मिलेगा और दो ही country में पाया जाता है एक तो है इंडिया और दूसरा है पागिस्तान और maximum संक्या इंडिया में नजर आएगी और वह maximum जो संक्या इंडिया में है वह भी आप लोग को मैक् इंट्रेड्यूस करने के लिए प्रोजेक्ट के तहते यहां पर इसके लाव आप लोग नजर आ रही है तो कुछ थोड़े एरिया है आपर कई बार नाम ही आप लोगों से पूछ ले जाते हैं बस नाम के उपर ही पेपर होते हैं तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है जब पढ़ाई जो साही डिरेक्शन में जा रही है और और भी बच्चे कमेंट पढ़ें उनको भी लगए कि हाँ सही चीजे हो रही है उससे आप लोग और ट्रेस्ट बढ़ेगा उससे आप लोग और अच्छी से पढ़ाई कर पाएंगे तो कोई भी एक्जाम देकर आते हैं तो नीचे कमेंट वोक्स में बताया करें कि कौनसे कोश्चन आप लोगो वीडियो से मिलै ताकि आप लोग उससे और उनको कोशन को हो सके तो आप लोगो कोशन हो से पोस्कंट किजिए और फिर एक दूसरे से मिल जख़ुलकर भी उनका दीजिए, ठीक है, जिसे कि आप लोग यहाँ पर question paper match भी कर सकते है, comment box में एक दूसरे के साथ में मिलके Next है, Bimistik, इसके बारे में जान लेते हैं काफी important है, कई बार news में भी रहता है, full form ही पता होनी चीए सबसे पहले तो, Bayo Bengal Initiative for Multisectoral Technical and Economic Corporation यह की full form हो गई आपर, साथ country आप लोग को देखने को मिलेगी और इंडिया का काफी interest रहता है, region आप लोग समझ सकते हैं क्यों, क्योंकि इसमें पाकिस्तान नहीं है, जी हाँ, पाकिस्तान और इंडिया जहाँ पर रहते हैं, जो काफी news में रहती है, साख आप लोग को देखने को मिलती है, पर बिमिस्टिक में पाकिस्तान नहीं है, इसलिए काफी अच्छी से वक करती है, साथ country कौन कौन सी है, पहले तो आप लोग को पता चल गया, इंडिया होगी यहाँ पर, बंगलादेश, मैनमार, सिरिलंका, थाइलेंड, भुटान और नेपाल, ठीक है, कई बार आप लोग से particular country पूछ ले जाता है, तीन country देदेगा आप लोग को, बोलेगा कि तीन country के तो जो नाम होगे वो नहीं होगे, और एक country रहेगा जिसका नाम होगा, ऐसे बोल सकता है, या फिर आप लोग को देखने को बोलेगा, चार के जो नाम है, वो इसमें से देदेगा, उठा के एक बोलेगा, कौन सा इसका पार्ट नहीं है, तो थोड़ा सा आप लोग खासकर जो news में रहती है, बहुत ज़्यादे news में है यह, जब जब बात आती है, साग की तो तब तब news में आती है, और इंडिया बहुत ज़्यादा focus देगा चल रहा है, इस बिमिस्टिक पर तब से यहाँ पर जब से साग की ज़्यादा focus नहीं दिया जा रहा है, अपने इस वाले रीजन पर तो कम से कब focus किया जाए, जो की इस्टन वाला रीजन है, तो नोर्थ इस्ट आप लोग देख सकते हैं, एक्टिस्ट पोलिशी की हम लोग बात करते हैं, तो इसलिए काफी important यह portion हो जाता है, तो इसके बारे में थोड़ा आप लोग याद रखेगा, इसके अलावा chairmanship तो इसकी rotate होती रहती है, पर permanent secretary आप लोग यहाँ पर ढाका में देखने को मिलेगा, ओके, और free trade यहाँ पर कई बार बात की जाते है, free trade agreement को लेकर under negotiation अभी चल रहा है, इसके अलावा आप लोग को देखने को मिलेगा, 14 यहाँ पर priority secretary नोगे set करके हैं, कि इन एरिया में हम लोग को development करना है और मिलकर work करना है, मतलब जब यहाँ पर एक common agenda बनाएंगे तब भी तो अबग कर पाएंगे न, देखें, यहाँ पर जो data है थोड़ा पुरान है, 2014 का है, तो थोड़ा याद रखेगा इसको, बात की जारी है, 1.5 billion लोग है लगबग और 2.5 trillion लगबग आप लोग को एकनोमी नजर आती है, हाला कि इन तरी लगबग इंडिया की हो चुकी है, अपडेटा थोड़ा अपडेट हो चुका है, पर थोड़ा सा आप लोग थोड़ा माइंड में रखने के लिए थोड़ा इसको याद रख सकते हैं, नेस्ट हमारी यहाँ पर चल रही है योजना, और योजना में हम लोग डिस्क्स कर रहे हैं यहाँ पर क्या, GST, Goods and Service Tax, तो उसके बारे में थोड़ा ओर डिटेल में जानते हैं यहाँ पर, जब आता आती है, Federal Relations की मतलब संगवाद के धाचे की, जब यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलता है, 29 इस्टेट हैं और 7 उनिन टरेट्री हैं, सेंटर के साथ हैं मिलकर काम कर रहे हैं अच्छे से, आप लोग को देखने को मिलेगा सबसे शांदार जो अभी लेटेस्ट उधारन है, यह है GST को पास करनेगा, GST को जो पास किया गया है, यह 29 इस्टेट साथ उनिन टरेट्री और सेंटर मिलकर यहाँ पर काम कर पाएं, तभी GST को पास किया गया और GST में आप लोग को जो देखने को मिलता है, वो इंडिरेक्ट टेक्स है, मतलब आप लोग डिरेक्ट गवर्मेंट को पेज नहीं करते हैं टेक्स, यह टेक्स इंडिरेक्ट वे में गवर्मेंट तक पहुँच जाता है, आप लोग जो भी सावान खरीद कर लाते हैं उस पर टेक्स पेज करते हैं, और indirect way में government तक पहुंचता है तो इसी तरीके से यहाँ पर देखने को मिलेगा indirect tax बोलते हैं one tax बना दिये गया पर फिर भी यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा लगवक 45% जो tax है indirect वो यहाँ पर cover नहीं है जो कि यहाँ पर collect किया जाता है रियली state देखने को मिलेगा जो घर बनाए जाते हैं builders जो होते हैं building मनाते हैं petroleum product देखने को मिलेगा जो भी यहाँ पर आप लोग diesel petrol देख सकते हैं alcohol beverage देखने को मिलेगा जो भी यहाँ पर सराब दारू अगरा जो बेची जाती है यह आज की date में भी GST के बार है question direct बन सकता है की तीन product देदेगा आप लोगो कौन सा इन में GST के अंदर है और कौन से नहीं है तो इस तरीके चार्टने के लिए कोई सा भी question आ सकते है तो थोड़ा सा इस पर focus देकर चलिएगा normally देखने को मिलेगा आखी रहसा क्यों किया गया देखे जो state है उनको आप लोग को देखने को मिलेगा maximum जो tax collection है वो ही से होता है अगर यह भी हाँ पर direct इसके अंदर में डाल दिया जाएगा तो कही सारी पोलों यहाँ पर create हो जाएगी पर इन सब चीजों से तो इसलिए हाँ पर बोला था कि हम लोगों को बहुत ज़्यादा है नुकसान होने वाला है अगर कल को GST को implement किया जा सकता है यह बात आप लोगों ने देखी वी ओगिस टाइम पर जयाल अलिता जी भी कई बार बाते बोल दी दी कि हम GST को कभी भी अपनी स्टेट में implement नहीं करने देंगे पर लेकिन फिर भी सब को मिला जुला के बात करके चीजों के हाँ पर बताया गया कि हाँ एक टेक्स बनाते हैं all over country में और फिर उसको implement करते हैं पर लेकिन जब देखे अगर RBI की रिपोर्ट की भी माने तो उसके द्वार भी won किया गया था कि बहुत ज़्यादा uncertainty हाँ पर देखने को मिल सकती है जो कि revenue जाएगा इस state के पास में टेक्स को implement किया जाता था वह एक elected body के द्वारा किया जाता था मतलब legislature के द्वारा किया जाता था पर लेकिन कहीन के आप लोग को देखने को मिलेगा जो जो जीएसटी हाथ में पावर रह गई है implement करने के across country में कहीने गई जीएसटी की council के हाथ में पावर आ गई है तो कुछ चीज़े अच्छी है कुछ चीज़े बुरी है पर लेकिन overall development देखा जाए तो इतना बड़ा development आज तक किसी country में देखने को नहीं मिला है टेक्स से लिटरी जितना आ याद तक हमारी country में हुआ है पर फिर भी आप लोग को देखने को मिल रहा है बहुत सारी चीजे लोकल लेवल पर भी जैसे एंट्री टेक्स हो गया मूंसिपल डेवल पर entertainment टेक्स हो गया आप लोग को लोकल बोडी जो जिखती है मतला movies बगएर जो चला जाते है उन पर जो तो तो इस तरीके से हमारी country में 29 इस टेट यहाप उनको प्रोविंस पर देंगर चले उखर देगे चलेगी तो इस तरीके से खहिने के हैं आप लोग को देखने को मिलेगा अगर कल को वहां पर इंडिरेक्ट टेक्स में कोई चेंज्स किया गया था वहाँ पर बु मंज़ आ लेकिन जब हमारी कंट्री में बात आती है तो हमारी कंट्री में आप लोग को एतना आसान नहीं है और आप लोग को देखने को मिलता है कि तो बहुत बड़ा आप इसको change बोल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आसानी से किया गया, काफी बड़ा आप एक change निकल कर आया, और जो over the time कहीं ने कहीं, जो Indian political भी कहीं ने कहीं, बहुत large scale पर decide करेगा, चीजों को change करता हुआ नजर आएगा, ठीक है, तो थोड़ा से इसके बारे म इसको भी देखेगा थोड़ा, next यहाँ पर mixed economy के बारे में जिकर किया गया है, तो थोड़ा से इस पर ध्यान दीजेगा, question का answer जरूर दीजेगा, next जो question मेने आप लोग से पुझे थे, उनका आप लोग के सामने answer है, GST के बारे मेने आप लोग से पुझे थे, कौन सी country है, जहाँ पर first time आप लोग को यह concept देखने को मिला, तो यह Canada थी country, next मेने आप लोग से पूझा था, कि कौन कौन से आपर GST के अंदर subsume किये गए थे, मतलब GST के अंदर आ गये थे, तो central excise duty आप लोग को देखने को मिलेगा, including additional excise duty होती है, यहाँ पर service tax आप लोग को देखने role, काफी large scale पर role play करता था, अलग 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 value added tax आप लोग के सामने निकल कर आता था, तो यह सारे यहाँ पर subsume हो गए हैं, तो all of the above हो हैं आपर तो थोड़ा सा picture याद रखेगा इसके बारे में, next आप लोग को tax rate का जो multiple range जो उसके बारे में जिकर किया गया था, तो यह range आप लोग को नजर आती है, 0-28 के बीच में, 0-28 के बीच में आप लोग को यह range नजर आती है, यह range भी आप लोग उसे पूछी जा सकती है, इसमें जो product है कई बार उपर से नीचे होते रहते हैं, जिस तरीक से आप लोग को देखने को मिला, कई बार जो GST council है, वो rates को यहा इसका रिविजन यहाँ पर चल रहा है, यहाँ पर हम लोगों ने देखा था, राज्या का जो सूचन आयोग होता है, State Information Commission उसके बारे में हम लोगों ने डिस्स किया था, तो लेक्चर का लिंक आप लोगों यहाँ पर मिल जाएगा, यहाँ पर भी मिल जाएगा, सारे लिंक आप लोगो वीडियो के नीचे मिल जाएगे, जाकर आप लोग इनको जोइन कर सकते हैं, आईए एक बार रिव्यू कर लेते हैं, क्या कि हम लोगों ने डिस्स किया, पहले हम लोगों ने देखा, करनाट का में वर्ल्ड का लार्ज है, इसके बारे में थोड़ा याद रखे इसके बारे में थोड़ा आप लोग याद रखेगा, यह हम लोगों ने देखा, यूनाइटिड इस्टेट अफ अमेरिका में, लोकेशन भी आप लोगों यहाँ पर देखने को मिली, नेस्ट न्यूक्रिय पार प्लांट के बारे में हम लोगों ने जाने हाँ पर इंडिया इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल में समझा, नेस्ट आप लोगों ने बिमिस्टिक के बारे में हम लोगों ने डिटेल में हाँ पर जाना, इसके बारे में भी थोड़ी से इन्फोर्मिसन आप लोगों पता होनी चाहिए, नेस्ट इसके अलावा आप लोगों यहाद योजना में हम लोगों ने डिसस के हैं आपर complete GST के बारे में किस तरीक से GST को हैं आपर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो out of the GST रखी जा रही हैं तो हम लोगों ने हैं आपर detail में देखा इसके लगा आप लोग के सामने हैं आपर questions थे जो में आप लोग questions दिये और ये थे आप लोग questions के answer तो देखे लेक्चर अगर पसंद आया तो आप लोग को like कीजे ने पसंद आ तो dislike कीजे dislike कीजे के comment box में जरूर बताइए लेक्चर की PDF आप लोग यहाँ पर भी मिल जाएगी आपर भी मिल जाएगी चीजों को share भी कर दे किजे ताकि सब को फायदा हो जाए तो आज के लेक्चर में इतना ही अपने आसपस सफायर के paid photo को save कीजे पोलोथीन प्लास्टिक वेगरा कम से कम use कीजे आज के लिए इतना ही thanks a lot for listening जै हिंद